नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर वीडियो देखने वाले हर मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा, हाँ दोस्तों सामान्य मुर्गी पालक भाइयों के लिए सबसे महत्वपूर्ण वीडियो कि सिर्फ इन तीन टीकों का इस्तेमाल करके अब मुर्गियों पर आने वाली हर बीमारी होगी यहां पर सौ प्रतिशत दूर। हाँ दोस्तों, यह फिलहाल की है सबसे बड़ी अपडेट, यह फिलहाल का है सबसे महत्वपूर्ण वीडियो कि सिर्फ इन तीन टीकों का इस्तेमाल करके अब मुर्गियों पर आने वाली हर एक बीमारी यहां पर होगी सौ प्रतिशत दूर। यह तीन टीके फिर कौन से हैं कि जिनका इस्तेमाल करने से अब मुर्गियों पर आने वाली हर बीमारी होगी यहां पर सौ प्रतिशत दूर। और इन तीन टीकों का इस्तेमाल कब, कैसे और किस प्रकार से करना है, इसकी सही मात्रा कौन सी है, इसके बारे में सटीक जानकारी प्राप्त करने के लिए अब इस वीडियो को यहां पर शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। यह वीडियो अंत तक देखते रहे, आपको पसंद आ जाए तो जरूर इस वीडियो को यहां पर एक लाइक कर दीजिए। ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक इस वीडियो को पहुंचाने के लिए जरूर आप यहां पर इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए इस वीडियो की लिंक को जरूर यहां पर शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं कि आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाई को मैंने अपना माना है और आखिरी सांस तक आप सभी को मैं यहां पर अपना ही मानता रहूंगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य यहां पर मानते हो तो जरूर इस चैनल को यहां पर सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए। वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको यहां पर समय समय पर मिलता रहेगा।
तो देखिए दोस्तों, सामान्य मुर्गी पालक भाई के लिए सबसे महत्वपूर्ण वीडियो कि सिर्फ इन तीन टीकों का इस्तेमाल करके अब मुर्गियों पर आने वाली हर बीमारी होगी यहां पर सौ प्रतिशत दूर। लेकिन वह तीन टीके कौन से हैं कि जिनका इस्तेमाल करके अब मुर्गियों पर आने वाली हर एक बीमारी होगी यहां पर दूर। इसके बारे में सटीक जानकारी प्राप्त करने से पहले आपके लिए सबसे बड़ी खुशखबर लेकर आया हूं दोस्तों कि हमने इंडियन मुर्गी पालन के नाम से नया व्हाट्सएप ग्रुप ओपन कर दिया है। इस व्हाट्सएप ग्रुप के साथ आप मुफ्त में जुड़ सकते हैं। जुड़ने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक है, उसे जाकर टच कर दीजिए और तुरंत हमारे साथ जुड़ जाइए। मुफ्त में आपकी सेवा करने का एक मौका हमें यहां पर दे दीजिए। साथ ही साथ में दोस्तों, आपकी सेवा करने के लिए मैंने दूसरा तरीका भी ईजाद किया है। आप सभी मुर्गी पालक भाइयों का कहना था कि सर हमें आपका मार्गदर्शन चाहिए, सर हमें आपकी ट्रेनिंग चाहिए, सर हमें आपका प्रशिक्षण चाहिए। और इसी को मद्देनजर रखते हुए मैंने यहां पर यह बात तय की है कि आप सभी को ऑनलाइन ट्रेनिंग का अवसर दूंगा, जिससे कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक, गुजरात महाराष्ट्र की सीमाओं से लेकर अरुणाचल की सीमाओं तक अभी कोई भी दोस्तों मुर्गी पालक भाई बिना ट्रेनिंग के वंचित नहीं रहेगा, बिना मार्गदर्शन के वंचित नहीं रहेगा, क्योंकि इंडियन मुर्गी पालन ने शुरू कर दी है दोस्तों ऑनलाइन ट्रेनिंग की यहां पर संकल्पना। अगर आपको भी इस ट्रेनिंग के साथ जुड़ना है तो दोस्तों केवल पांच सौ रुपए के मासिक शुल्क पर आप जुड़ सकते हो। उत्पादन से लेकर बिक्री तक आपको पूरा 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 नॉलेज दिया जाएगा, जिसमें फीड का खर्चा किस प्रकार से घटाना है, साथ ही साथ में मुर्गियों का वैक्सीनेशन, चूजों का वैक्सीनेशन, मुर्गियों पर बीमारी आने से पहले जानकारी, मुर्गियों पर बीमारी आने के बाद जानकारी, और साथ ही साथ में दोस्तों दोस्तों यहाँ पर आपको शेड मैनेजमेंट, उसके बाद अंडों का उत्पादन बढ़ाने के तरकीबें, साथ ही साथ में हैचरी का इस्तेमाल करते हुए ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन और जो प्रोडक्शन तैयार होगा उसके लिए इंडियन मुर्गी पालन के माध्यम से जितनी एडवर्टाइजमेंट मैं कर सकूंगा वो आपके लिए करता रहूंगा। तो इसलिए दोस्तों अगर आपको इस व्यवसाय को चुनकर कमाना है लाखों का मुनाफा तो चाहिए उचित मार्गदर्शन। उचित मार्गदर्शन के लिए संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर, जहां पर आपकी बातचीत मेरे साथ होगी। अच्छा लगा जुड़ जाइए, नहीं लगा छोड़ दीजिए, किसी पर कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। जिनको मार्गदर्शन चाहिए, ट्रेनिंग चाहिए, आप तत्काल प्रभाव से कॉल कीजिए, संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। तो चलो दोस्तों, जो हमारा मुख्य विषय हो उसकी तरफ लौट आते हैं कि तीन टीकों का इस्तेमाल यदि आप करोगे तो मुर्गियों पर बीमारी आने से दूर रहेगी दोस्तों, क्योंकि इन तीन टीकों का इस्तेमाल सही तरीके से, सही समय पर और सही मात्रा में करोगे तो आपकी मुर्गियों पर, आपके मुर्गी के फार्म पर बीमारी आने का खतरा तकरीबन तकरीबन दोस्तों यहां पर जीरो हो जाएगा।
ऐसे में दोस्तों इन तीन टीकों का नाम क्या है ये समझाऊं उससे पहले कौन कौन सी बीमारी की सबसे बड़ी दिक्कत है। मुर्गी पालन में सबसे ज़्यादा डैमेज करती है दोस्तों रानीखेत बीमारी और उसके बाद दोस्तों माता बीमारी। तो इन दो बीमारी पर क्या है दोस्तों टीके निकल चुके हैं, जिसके लिए रानीखेत के लिए लासोटा का इस्तेमाल किया जाता है और दोस्तों गंबोरो का इस्तेमाल माता बीमारी के लिए किया जाता है। और यदि इसके साथ आप are to be स्टेटन इंट्रामास इंजेक्शन का इस्तेमाल करोगे तो आपकी मुर्गियों के शरीर के अंदर एक ऐसा सुरक्षा कवच तैयार हो जाएगा जिसके माध्यम से आपकी मुर्गियों को किसी भी दिक्कत का सामना यहां पर करना नहीं पड़ेगा। लेकिन इन तीन टीकों का नंबर एक are to be, number दो गंबोरो, नंबर तीन लासोटा, इसका इस्तेमाल कब, क्यों, कितना और किस प्रकार से करना है, क्या है इसका सही समय, सही मात्रा, अब आपको समझाता हूं। उसके लिए एक डायरी लीजिए और एक ऐसी यहां पर पेन आपके पास दोस्तों रख लीजिए। डायरी को यहां पर आगे बढ़ाइए तो मैं एक कैलेंडर ईयर का बताऊंगा कि 12 माह में किस प्रकार से करना है। ऊपर लिख लीजिए, 12 माह में कुल 12 डोज हमें यहां पर देने हैं, जिसमें तीन are to be स्टेटन इंट्रामास इंजेक्शन यानी तीन बार, जिसके बाद चार बार गंबोरो का वैक्सीनेशन और पांच बार लासोटो का वैक्सीनेशन करना है दोस्तों। Are to be तीन बार, गंबोरो चार बार, लासोटा पांच बार। लेकिन अब ये कब और किस समय पर देने और कितनी मात्रा में देने हैं यहां पर आपको समझाता हूं। पहले कैलेंडर ईयर का बताता हूं कि आपको कब कौन सा टीका देना है, किस प्रकार से देना है, मैं आगे बताऊंगा। पहले लिख लीजिए एक जनवरी, एक जनवरी को आपको are to be स्टेटन इंट्रामास इंजेक्शन देना है। उसके बाद एक फरवरी को आपको लासोटा देना है, एक मार्च को आपको गंबोरो देना है, एक अप्रैल को फिर एक बार लासोटा देना है, एक मई को फिर एक बार गंबोरा देना है। उसके बाद एक जून को आपको are to be स्टेटन इंट्रामास इंजेक्शन देना है, एक जुलाई को आपको यहां पर लासोटा देना है, एक अगस्त को आपको क्या करना है दोस्तों, यहां पर गंबोरो को वैक्सीनेशन करना है, एक सितंबर को फिर एक बार लासोटा आएगा, एक अक्टूबर को यहां पर आपको गंबोरो का वैक्सीनेशन करना है, एक नवंबर को दोस्तों आपको आर्टोबिस्टेटन इंट्रामास इंजेक्शन लगवाना है और एक दिसंबर को आपको फिर एक बार लासोटा का यहां पर इस्तेमाल करना है। समझ में आया? तो फिर एक बार दोहराता हूं दोस्तों, एक जनवरी are to be, एक फरवरी को लासोटा, एक मार्च को गंबोरा, एक अप्रैल को लासोटा, एक मई को गंबोरा, एक जून को are to be, एक जुलाई को आपको लासोटा देना है, एक अगस्त को गंबोरा, एक सितंबर को लासोटा, एक अक्टूबर को गंबोरा, एक नवंबर को are to be स्टेटन इंट्रामास इंजेक्शन और एक दिसंबर को आपको लासोटा देना है। इस प्रकार से आप साल भर में तीन बार are to be स्टेटन इंट्रामास इंजेक्शन, चार बार गंबोरा और पांच बार लासोटा दे दोगे।
तो इस प्रकार से दोस्तों फार्मूला याद में रखिए, एक जनवरी को are to be देना है, एक जून को are to be देना है और एक नवंबर को are to be देना है। जब जब यहाँ पर सीजन चेंज होता है, जैसे कि हम सर्दियों से गर्मी में जा रही है तो are to be देना है, गर्मियों से बरसात में तो are to be देना है और बरसात से फिर एक बार सर्दियों में जा रहे तो are to be देना है। यानी कि एक जनवरी, उसके बाद एक जून और एक नवंबर, इन तीन तारीख को आपको बिना भूले are to be स्टेटन इंट्रामास का इंजेक्शन यहाँ पर करना है। अब are to be देने का तरीका भी समझाता हूँ। Are are to be जो होता है कि जो मुर्गियों की लेग होती है दोस्तों, यानी कि जहाँ पर जॉइंट होता है उसके नीचे एक चमड़ी होती है ना एक पैरों के पास, तो दोस्तों वहाँ पर क्या करना है कि आपको फैटी जो है यानी कि स्किन में आपको यानी कि चर्बी में जो है दोस्तों are to be स्टेटन इंट्रामास इंजेक्शन समझो ऐसा लेना है, मुर्गियों को पकड़ को ऐसा दे देना है दोस्तों। और ये यहाँ पर भी दे सकते हो तो परों में भी दे सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं। अभी ये देने का तरीका हो गया, अब इसकी मैं मात्रा बताता हूँ, लिख लीजिए। चार माह के ऊपर की कोई भी मुर्गी हो तो दोस्तों 0.5 एम एल प्रति मुर्गी। एक से लेकर चार माह के बीच का चूजा हो दोस्तों तो वहां पर आपको 0.2 एम एल यहाँ पर जो है दोस्तों देना है। और ऐसा माना जाता है कि जब are to be का हेवी डोज दोगे तो दूसरे दिन आपको मुर्गियों को बाहर खुले में छोड़ना नहीं है। अब गंबोरो का बताता हूँ, गंबोरो और लासोटा का सेम है दोस्तों, लेकिन गंबोरो का फार्मूला बता देता हूँ। गंबोरो का फार्मूला है डबल एम दोस्तों, यानी कि मार्च, मई, उसके बाद अगस्त और अक्टूबर, ये चार बार आपको गंबोरा देना है। उसके बाद जो लासोटा बचता है तो बाकी समय पर लासोटा यानी कि फरवरी में, अप्रैल में, जुलाई में, सितंबर में और दोस्तों दिसंबर में आपको यहाँ पर लासोटा लगवाना है। अभी लासोटा और गंबोरा देने का तरीका समझाता हूँ। सौ बर्ड का लासोटा और गंबोरा तैयार करने का तरीका एक है, तो सौ बर्ड का लासोटा और गंबोरा इस प्रकार से तैयार किया जाए। लगने वाला जो साहित्य है, नंबर एक दो लीटर साफ पानी, उसके बाद नंबर दो 500 ग्राम बर्फ के टुकड़े, नंबर तीन 50 एम एल ठंडा दूध, नंबर चार सौ बर्ड का गंबोरो का नहीं तो लासोटा का वैक्सीन। तो आपको क्या करना है दोस्तों कि यहाँ पर दो लीटर पानी जो लेना है दोस्तों, आप किसी भी इसमें डाल सकते हैं, ड्रिंकर में दो लीटर पानी डाल दीजिए, उसमें पाँच सौ पाँच सौ ग्राम बर्फ के टुकड़े डाल दीजिए, उसमें पचास एम एल ठंडा दूध डाल दीजिए और उसमें जो वैक्सीन मैंने बोला है वो अभी गंबोरो का तैयार करना है तो गंबोरो को डाल दीजिए, लासोटा का लासोटा का डाल दीजिए। आपने ये वैक्सीन डाल दिया तो सात से लेकर दस बजे के दरमियान तीन घंटों तक ही सुबह सुबह आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। उसके बाद दस बजे के बाद आपको इसको निकाल फेंकना है, इसका इस्तेमाल करना नहीं है। एक बार लासोटा और गंबोरो का इस्तेमाल किया ना दोस्तों, तो यानी are to be ये तीनों का भी इस्तेमाल किया, एक बार उसे फोड़ा तो उसका इस्तेमाल बार बार आप कर नहीं सकते हो। तो इस प्रकार से यदि साल भर में तीन बार आप सही प्रकार से are to be, LaSota, Gumboro इन तीन टीकों का इस्तेमाल करोगे, यानी are to be तीन बार, गंबोरा चार बार और लासोटा पांच बार, तो दोस्तों आपके फार्म पर मुर्गियों पर लगभग लगभग बीमारियां यहां पर नहीं आएगी। फिर एक बार दोहराता हूं, एक जनवरी, एक जून, एक नवंबर are to be स्टेटन इंट्रामास इंजेक्शन, चार माह के ऊपर की मुर्गियां 0.5 एम एल, एक से लेकर चार माह के चूजे 0.2 एम एल। देने का तरीका, आप मुर्गियों को क्या कर सकते हो दोस्तों, चमड़ी में दे सकते हो, स्किन में दे सकते हो, परों में भी दे सकते हो। लासोटा गंबोरा जो है इनका इस्तेमाल, पहले गंबोरा का बताता हूँ, मार्च, मई, अगस्त, अक्टूबर, ये चार माह की एक तारीख को आपको गंबोरा इस्तेमाल करना है। और जो रहे रहे हुए दिन है वहाँ पर लासोटा का इस्तेमाल, जिसमें कि फरवरी, उसके बाद अप्रैल और उसके बाद जुलाई, सितंबर और दिसंबर की एक तारीख को आपको लासोटा यहाँ पर लगवा देना है। तो इस प्रकार से यदि आप लासोटा, गंबोरा और साथ ही में आर टू बी स्टेटन इंट्रामास का इंजेक्शन का वापर यहाँ पर इस्तेमाल करोगे तो इसका इस्तेमाल करने के कारणवश आपके मुर्गियों के शरीर में एक ऐसा सुरक्षा कवच तैयार हो जाएगा कि जिसकी वजह से मुर्गियों पर बीमारी आने का खतरा समाप्त हो जाएगा। मुझे बहुत दिक्कत तब लगती है कि जब आपकी मुर्गियां मरती है, लेकिन दोस्तों क्या किया है आपने आज तक मुर्गियों पर बीमारी न आने के लिए? अगर इन तीन टीकों का इस्तेमाल सही प्रकार से, सही समय पर, सही मात्रा में करोगे, जो कि मैंने ऊपर बताया, तो आपकी मुर्गियों पर आने वाली तकरीबन बीमारी यहाँ पर समाप्त हो जाएगी। और इनकी कीमत भी बहुत ज़्यादा नहीं है दोस्तों, इसलिए आपको प्यास लगने के बाद कुआं खोद, वहाँ पर जो खोदने की आदत है उसे समाप्त करना पड़ेगा और दोस्तों पहले ही इंतज़ाम करना होगा। ये जो महत्वपूर्ण जानकारी है दोस्तों, यही जानकारी मैं मेरे ऑनलाइन ट्रेनिंग सेशन में देता हूँ। यही जानकारियाँ तो पाकर मेरे मुर्गी पालक भाई आज लाखों का मुनाफा प्राप्त कर रहे हैं। क्या आपको भी लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है? तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। जुड़ने के लिए दोस्तों है आसान तरीका कि आपको चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर कर देना है एक कॉल। यहाँ पर फ़ोन उठाऊंगा मैं, सभी बातें प्रोडक्शन से लेकर मार्केटिंग तक हम किस प्रकार से मदद करेंगे समझाऊंगा। उसके बाद मेरा फ़ोन पे गूगल पे नंबर दूंगा बयासी पैंसठ जीरो अट्ठासी चार सौ, इस पर पाँच सौ रुपये भेजकर स्क्रीनशॉट भेजना है। उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और आपको पूरी तरीके से मैं और मेरी टीम यहाँ पर सहायता करेंगे। और हमने इंडियन मुर्गी पालन के नाम से नया व्हाट्सएप ग्रुप तैयार कर दिया है। इस व्हाट्सएप ग्रुप में यदि ज्वाइन होना हो आपको दोस्तों तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक है, वहां पर जाके उसे टच कर दीजिए और व्हाट्सएप ग्रुप के साथ जुड़ जाइए। तो दोस्तों आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख कर भेजिए। पसंद आया होगा वीडियो लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए ज़रूर लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना, तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं कि दोस्तों आप सभी को तो मैंने अपना माना है, आखिरी सांस तक अपना ही मानता रहूँगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य यदि मानते हैं तो कृपया Subscribe कर लीजिए। Subscribe करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए, वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।